नमस्कार फ्रेंड, आज हम बनाएँगे आप लोगों के लिए खास कमल ककड़ी का अचार। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कमल ककड़ी का अचार। चलिए फ्रेंड बनाना शुरू करते हैं। कमल ककड़ी लिए हैं फ्रेंड, ढाई सौ ग्राम ले लीजिएगा आप। ये बहुत ज़्यादा मात्रा में फैलता है फ्रेंड, एक के जी बहुत हो जाता है। आप अगर जितना चाहे आप बना सकती हैं। हम ढाई सौ ग्राम कमल ककड़ी लिए हैं फ्रेंड। एक बड़ा चम्मच फ्रेंड आप हल्दी पाउडर ले लीजिएगा और मंगरेला अजवाइन जिसे कलौंजी कहते हैं फ्रेंड, आप एक चम्मच ले लीजिएगा, बड़ा चम्मच ही। हल्दी का ये आमचूर पाउडर फ्रेंड एक बड़ा चम्मच ले लीजिएगा। लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चम्मच ले लीजिएगा। धनिया पाउडर एक चम्मच और हाफ चम्मच, डेढ़ चम्मच ले लीजिएगा फ्रेंड। और हा, हाफ चम्मच ब्लैक पेपर गोलकी पाउडर फ्रेंड और सरसों तेल। नमक फ्रेंड एक बड़ा चम्मच नमक भी आप ले लीजिएगा फ्रेंड। इसको बनाने से पहले हम कमल ककड़ी को धो के सुखा के और इसका छिलका उतार के रखे हैं फ्रेंड। इसको धूप में थोड़ा दो से तीन घंटा धूप दिखा लीजिएगा फ्रेंड, हल्का, ज़्यादा कड़क धूप में मत रखिएगा फ्रेंड, ये काला पड़ जाता है। थोड़ा हल्का धूप दिखा के दो घंटा बहुत है फ्रेंड। और उसके बाद इसको, इसके छिलके चाहे तो आप इससे या नहीं तो छिलने वाला से अच्छे से इसका छिलका उतार लेंगे फ्रेंड। देखिए इस तरह ऊपर का ये मार्केट में मिल जाता है फ्रेंड इजी। ये देखिए फ्रेंड, तो ये साफ हो जाएगा फ्रेंड, नहीं तो इस पे थोड़ा थोड़ा काला रहता है फ्रेंड, उसको हम अच्छे से निकाल लेंगे फ्रेंड। और एकदम पतला पतला इस तरह काटेंगे ताकि हमारा अचार में ये इजीली अच्छे से मिक्स हो जाए फ्रेंड। अब हम इसका देखिए फ्रेंड, हम जो पहले से काट के सुखा के रखे हैं फ्रेंड, ये देखिए फ्रेंड, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है फ्रेंड और अचार इसका बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड। अब हम इसमें मसाले को मिक्स करेंगे। पहले अजवाइन और जीरा डाल लेंगे फ्रेंड, नमक, डालेंगे और ये जो हमने लिए थे सारे मसाले उसको भी डाल लेंगे फ्रेंड। और दो से तीन बड़ा चम्मच डाल लेंगे फ्रेंड। अगर तेल कम लगता है फ्रेंड तो 10 से 15 दिन धूप दिखाते रहिएगा फ्रेंड और इसको अच्छे से चम्मच से पलट के धूप दिखाइएगा एक सफ़ेद कपड़े से या कोई भी जालीदार बर्तन से या कपड़े से ढक के इसको धूप में रखिएगा फ्रेंड, ताकि बाहर की कोई गंदगी ना पड़े फ्रेंड। अब हम इसमें डाल लेंगे हल्दी पाउडर। अगर आपको तेल कम लगता है फ्रेंड तो फिर भी आप मिला सकती हैं। अब इसमें हम तेल डाल लेंगे फ्रेंड, तीन चार बड़ा चम्मच तेल डाल लेंगे फ्रेंड, देखिए। और इच्छे अच्छे से फिर से फ्रेंड इसको मिक्स कर लेंगे हाथ से। देखिए हमारा, अगर आ, आमचूर पाउडर के बदले फ्रेंड आप चाट मसाला भी देना चाहें तो डाल सकती हैं। ये देखिए बिना मेहनत का ये अचार बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगा फ्रेंड। अब हम इसमें एक चम्मच या एक ढक्कन बड़ा आप सिरका मिला लीजिए फ्रेंड, विनेगर, ताकि हमारा अचार खराब ना हो। धूप में रखेंगे फ्रेंड इसको, थोड़ा पलटते रहेंगे, बीच बीच में पलट के धूप दिखाते रहेंगे फ्रेंड। इस तरह पंद्रह से बीस दिन इसको धूप लगाइएगा फ्रेंड, तो ये हमारा टेस्टी अचार बनकर तैयार हो जाएगा फ्रेंड, जिसे आप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकती हैं फ्रेंड। फ्रेंड ये कमल ककड़ी का अचार आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। फ्रेंड झटपट चटपट gharelu dish में आप अपना अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए फ्रेंड। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगले वीडियो।